हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल education branch पे। आज हम देखेंगे Edu Teria का, जो कि 5000 क्वेश्चन दिया गया है, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रहने वाला है। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप सभी ने यह इसे पढ़ रखा होगा, लेकिन फिर भी इसे फास्ट रिवीजन करने करने की कोशिश करेंगे। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर वन को। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया है, भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? यह दिया गया था 31 दिसंबर 1600 को। 31 दिसंबर 1600 को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, निम्न में से कौन नहीं शामिल थे? बताइए कौन शामिल नहीं थे? तो यह शामिल नहीं थे गोविंद रानाडे। गोविंद रानाडे शामिल नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है, 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ। 1916 में अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो लखनऊ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था बताइएगा। तो यह हुआ था लॉर्ड लिनलिथगो के काल में, 1940 ईस्वी में हुआ था। पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? तो विनोबा भावे थे। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहले और प्रमुख संस्था थी, यह जो थी यह थे British India Association, British East British India Association. Next है, साइमन कमीशन के सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? इसमें से कौन सा एक कथन सही दिया गया है? यह सही दिया गया है, इसने केंद्र में द्विसदन विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। इसने प्रांतों के द्वैत शासन के उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की। यह सबसे गलत दिया गया है, सिर्फ ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट है, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था? यह जो जीते थे यह जीते थे लिबरल पार्टी पे। नेक्स्ट है, भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ था? तो यह हुआ था स्कंदगुप्त के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो यह पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है, पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? तो यह मुंडको उपनिषद से, मुंडको उपनिषद में। नेक्स्ट है, महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है। महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? इसका जो संबंध है वह महायान शाखा से, महायान शाखा से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? यह नाम था इबादत खाना, इबादत खाना। नेक्स्ट है सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? यह अकबर के समय। नेक्स्ट है न्यू कैंसल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है? न्यू कैंसल पोर्ट किस देश में स्थित है? तो यह स्थित है ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? कौन सही है? यह अक्षांशों रेखाओं के समानांतर होते हैं, इनकी संख्या 180 है। इन देशांतर रेखा दूरी को प्रदर्शित करता है। देशांतर क्रम में सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है, जो कि सही दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो यह नल्लामलाई पहाड़ी, जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। उत्तर से दक्षिण की ओर बताना है तो सबसे पहले नल्लामलाई, फिर जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ, फिर अन्नामलाई पहाड़ियाँ। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है, अन्नामलाई का नाई मुदी है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है? यह कोसी नदी है, बिहार के शोक से नाम से जाना जाता है। किस नदी प्रारूप में लोहे की अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुर्वरक हो जाते हैं? तो यह हो जाते हैं लेटराइट मिट्टी। नेक्स्ट है प्रकाश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यह कथन सत्य है, यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, यह एक कण प्रकृति है, यह ऊर्जा का एक रूप है, उपरोक्त में से सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सभी सही दिया गया है। नेक्स्ट है बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो यह होती है किण्वन की प्रक्रिया, किण्वन प्रक्रिया। नेक्स्ट है एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु के आकार क्या होता है? बताइए क्या होता है? क्या होता है? घटता है, सॉरी बढ़ता है। ऊपर से नीचे आने पूछा जा रहा है तो क्या होता है? बढ़ता है। वर्ग की संख्या कितना होता है बताइएगा? तो अठारह होता है। आवर्त की संख्या सात होता है। आधुनिक आवर्त सारणी के, के जनक कौन है? तो मोसले हैं। वायुमंडल और प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो यह धूल कण है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। नेक्स्ट है किसी भी यौगिक का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? किसी भी यौगिक का ऑक्सीकरण संख्या जीरो होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट है सर्प, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है बताइएगा? यह जो यौगिक है यह है स्वर्ण यौगिक। नेक्स्ट है दाब का विमीय सूत्र क्या है? दाब का विमीय सूत्र क्या है? यह है M L, M L minus one T minus T के पावर माइनस टू। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैव सेल क्या है?
जैव सेल क्या है? तो यह कोयला है। नेक्स्ट है, यादाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न से किस भाग से है? यादाश्त का संबंध सेरेब्रम से है, सेरेब्रम से है। नेक्स्ट है, एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताएं जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप के जैसी अन्य विशेषताएं होती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो यह पाया जाने वाला सर्वाधिक है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो बताइएगा विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो यह प्रयोग किया जाता है वोल्ट मीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 31, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो यह कौन करता है बताइएगा? तो भारत के राष्ट्रपति, लेकिन बीस इक्कीस को छोड़ करके, बीस इक्कीस को छोड़ करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? यह होता है एक वर्ष के लिए, एक वर्ष के लिए होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि पैसा निकाल सकता है? तो यह भारत की संसद के द्वारा, भारत की संसद। नेक्स्ट हो जाएगा थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समानता किस देश के संविधान से लिया गया है? विधि के समक्ष समानता किस देश के संविधान से लिया गया है बताइएगा? यह लिया गया है ब्रिटेन के संविधान से। नेक्स्ट है, संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस भाग में उल्लेख किया गया है? यह उल्लेख किया गया है भाग बीस में, भाग बीस में। संविधान संशोधन कहाँ से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट है, मिलाने के लिए दिया गया है, मिलाइए। भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में है, बाईस भाषा टोटल है, जिसमें अंग्रेजी राजस्थानी नहीं है। दल बदल निरोधी अधिनियम किसमें है? तो अनुसूची दस में है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो कि पंचायती राज से संबंधित है, इसका चर्चा ग्यारहवीं अनुसूची में है। और भूमि सुधार अधिनियम, इसका चर्चा नौवीं अनुसूची में है। चलिए इसको मिला लीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा दो एक चार तीन, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन नंबर प्रश्न, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया था? यह अध्यक्षता में किसके द्वारा किया गया था? तो लॉर्ड मैकाले के अध्यक्षता में। प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष भी पूछा जाए तो कौन था? Lord Macaulay. नेक्स्ट, इनमें से कौन सी औषधि क्रांति प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है? तो यह है कौन सी क्रांति बताइए? तो यह हो जाएगा गुलाबी क्रांति। जबकि टमाटर मांस किसका है? तो लाल क्रांति, नीली क्रांति, मछली उत्पादन गोल्डन क्रांति बताइए किससे संबंधित है? नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन दो संस्थानों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? यह जो संस्थान है वह आईएमएफ और विश्व बैंक, विश्व बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया है? भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, स्थापना 1 अप्रैल 1935 को किया गया था। नेक्स्ट, हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? तो यह वी डी सावरकर का। हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? तो वी डी सावरकर का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 है, भारत में आय कर है, यह क्या है बताइए? यह प्रत्यक्ष और प्रगतिशील है। नेक्स्ट है, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो यह आंध्र प्रदेश का है, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी है। मोहिनीअट्टम कहाँ का है? कथकली मोहिनीअट्टम केरल का है। यही भरतनाट्यम पूछ दिया जाए तो कर्नाटक का हो जाएगा, सॉरी भरतनाट्यम तमिलनाडु का हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिमानी उत्तम पर्व का संबंध किस खेल से है? हिमानी उत्तम पर्व का संबंध किस खेल से है? तो इसका जो संबंध है यह मलखम से है, मलखम से है। निपक आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो इसके प्रणेता थे दादू दयाल, दादू दयाल। द्रकमा सिक्का किसने चलाया था बताइएगा, किसने चलाया था? तो यह चलाया गया था, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा ग्रीक ने, ग्रीक ने। नेक्स्ट है, बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी, जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है, बताइए कौन सा मिट्टी हो जाएगा? तो यह हो जाएगा खादर मिट्टी। पुरानी मिट्टी को वांगर कहते हैं, रेगुर काली मिट्टी को कहते हैं। वह समुद्री सीमा जहाँ तापमान तेजी से कम होता है, वह समुद्री सीमा जहाँ तापमान तेजी से कम होता है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह कहलाएगा थर्मो, थर्मोक्लाइन, थर्मोक्लाइन कहलाएगा। नेक्स्ट है, बेसल मापदंड संबंधित है, बेसल मापदंड किससे संबंधित है? यह बैंकिंग क्षेत्र से। नेक्स्ट है, इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो यह किया था अर्नाल्ड टॉयनबी ने, अर्नाल्ड टॉयनबी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, जो कि वन लाइनर फॉर्म, फॉर्म में दिया गया है, चलिए इसे भी देखते हैं। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है नर्मदा घाटी से, नर्मदा घाटी से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? तो मेहरगढ़ से मिलते हैं। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो दमदमा से मिले हैं। गर्त आवास के साक्ष्य मिले हैं बुर्ज होम से। मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य मिला है बुर्ज होम से। जुता हुआ खेत का साक्ष्य कालीबंगा से। मिट्टी का हल बनावली से, यह भी ध्यान रखिएगा। अग्निकुंड का साक्ष्य कालीबंगन एवं लोथल से। अग्निकुंड का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगा और लोथल से। युग, युग में समाधियां का प्रमाण पत्र कालीबंगा और लोथल से। युग में समाधियां का प्रमाण कहाँ से मिला है?
कालीबंगा और लोथल से। नक्काशीदार ईंटों का प्रमाण का साक्ष्य कालीबंगा से मिला है। अलंकृत ईंट जिसे कहते हैं कालीबंगा से मिला है। और ये भी ध्यान रखिएगा चन्हुदड़ो से भी मिला है। नर्तकी की कांस्य की मूर्ति मोहनजोदड़ो से। शवों को दफनाने की प्रथा का प्रचलन हड़प्पा में। शवों को दफनाने की प्रथा का प्रचलन हड़प्पा में। शवों को जलाने की प्रथा का प्रचलन मोहनजोदड़ो में। दफनाने का हड़प्पा, जलाने का मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट है, तीन मुख वाले देवता की मूर्ति प्राप्त हुई है। तीन मुख वाले देवता की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से। मिट्टी द्वारा निर्मित हल का साक्ष्य प्राप्त हुआ है बनावली से। उन्नत जल प्रबंधन का साक्ष्य धौलावीरा से मिला है। शैलकृत स्थापत्य के प्राचीनतम प्रमाण धौलावीरा से मिला है। शैलकृत स्थापत्य के प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो धौलावीरा से। वैसा हड़प्पाकालीन स्थल जो तीन भागों में विभक्त था यह धौलावीरा था। कृषि का प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो मेहरगढ़ से प्राप्त प्राप्त हुआ है। चावल का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो कोल्डिहवा से कोल्डिहवा से। नेक्स्ट आग का आविष्कार हुआ था, यह हुआ था पूरा पाषाण काल में। पहिए का आविष्कार कब हुआ था? तो नवपाषाण काल में। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज क्या था? तो जौ, जिसे यव भी कहते हैं। अब पशु पूछा जाए तो कुत्ता था। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयोग में लाया गया धातु तांबा था। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है। सिंधु सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह थे लोथल और सुतकोटदा सुरकोटदा। नेक्स्ट है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को संयुक्त जुड़वा राजधानी कहा था पिगट ने। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को संयुक्त राजधानी किसने कहा था? तो पिंगट ने कहा था। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें और इसे शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।